नमस्कार, आप देख रहे हैं Siyasat ka Khel. आजमगढ़ में बाहुबली पूर्व सांसद के पुत्र ने पुलिस की गाड़ी को ओवरटेक किया। बाहुबली के पुत्र और उनके समर्थकों को हिरासत में लिया गया, जिसके बाद बाहुबली के समर्थकों ने खूब बवाल मचाया। आपको बता दें कि आजमगढ़ जिले के अम्बारी दीदारगंज थाना क्षेत्र के हूबीगंज बाजार में शनिवार रात आठ बजे बाहुबली पूर्व सांसद उमाकांत यादव के पुत्र ने एसओजी के वाहन को ओवरटेक कर रोक लिया। इस कहासुनी के बाद एसओजी की टीम ने पूर्व सांसद के पुत्र और उनके समर्थकों को हिरासत में लेकर थाने आ गई। जानकारी होने के बाद काफी संख्या में बाहुबली के समर्थक थाने पर जुट गए। बवाल बढ़ता देख कई थानों की पुलिस मौके पर बुलाई गई थी। बाहुबली पूर्व सांसद उमाकांत यादव के पुत्र रविकांत यादव शनिवार रात आठ बजे दीदारगंज क्षेत्र के हूबीगंज बाजार में अपने समर्थकों के साथ वाहन में मौजूद थे। तभी एसओजी का वाहन तेजी से गुजरा। एसओजी के वाहन में पूरी टीम के साथ दीदारगंज थाना प्रभारी मौजूद थे। यह देख बाहुबली के पुत्र रविकांत यादव ने भी अपना वाहन पीछे लगा दिया और कुछ आगे जाकर ओवरटेक कर एसओजी के वाहन को रोक लिया। इस पर एसओजी की टीम और रविकांत यादव के बीच कहासुनी भी होने लगी। बाद में एसओजी ने रविकांत यादव और उनके समर्थकों को हिरासत में ले लिया और दीदारगंज थाने ले गई। जानकारी होते ही रविकांत यादव के समर्थक थाने में जुट गए। भीड़ बढ़ती देख उच्च अधिकारियों को भी इसकी सूचना दी। इसके बाद कई थानों की फोर्स के साथ ही एसपी ग्रामीण सिद्धार्थ भी मौके पर पहुंच गए। थाने में बाहुबली पूर्व सांसद के पुत्र से पूछताछ की जा रही है। पूर्व सांसद उमाकांत यादव के पुत्र रविकांत यादव ने सिग्नल रोड पर कई बार एसओजी की गाड़ी को रोकने का प्रयास किया। आगे जाकर ओवरटेक कर अपनी गाड़ी पुलिस की गाड़ी के आगे लगा दी और पुलिसकर्मियों के साथ अभद्रता की। आपको बता दें कि इस प्रकरण में पूर्व सांसद उमाकांत यादव के पुत्र के अलावा उनके दर्जन भी समर्थक भी थाने जाकर पहुंचे और उनसे पूछताछ की जा रही है। मुकदमा दर्ज कर आगे की कार्रवाई भी की जाएगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।